आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी महिला पहलवान की जिन्होंने अपने हौंसले और संघर्ष से भारत का नाम रौशन किया है। विनेश फोगाट की कहानी सिर्फ एक खिलाडी की नहीं है बल्कि यह एक प्रेरणा है उन सभी के लिए जो अपने सपनों को साकार करना चाहते हैं। विनेश फोगाट का जीवन उन चुनोतियों से भरा हुआ है जिनसे उन्होंने ना केवल सामना किया बल्कि उन्हें अपनी ताकत बना लिया। हरियाना के बलाली गाउं में जन्मी विनेश ने बचपन से ही संघर्ष और मुश्किलों का सामना किया। एक छोटे से गाउं में जन्म लेकर अंतर राश्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान बनाना आसान नहीं था, खास कर तब जब समाज में लड़कियों को पहलवानी करने से हतोच साहित किया जाता था। फोगाट परिवार में पहलवानी एक परंपरा है, उनके चाचा महावीर सिंह फोगाट जो खुद एक पहलवान थे, ने अपनी भतीजियों और बेटियों को इस क्षेतर में आगे बढ़ने का निड़ने लिया। गीता और बवीता, फोगाट की सफलता ने विनेश को भी प्रेरिद किया और उन्हें भी पहलवानी के क्षेतर में आगे बढ़ने का साहस दिया। पहलवानी के क्षेत्र में कदम रखते ही विनेश को कई चुनोतियों का सामना करना पड़ा सामाजिक दबाव, आर्थिक तंगी और कई अन्य मुश्किलें उनकी राह में आई लेकिन विनेश ने कभी हार नहीं मानी उनके कठिन परिश्रम, अनुशासन और धैरे ने उन्हें हर मुश्किल को पार करने की ताकत दी विनेश फोगाट का जीवन संघर्ष और विजय की कहानी है और उसमें सबसे महतुपूर मोड तब आया जब उन्होंने 2016 के रियो उलम्पिक में गंभीर चोट का सामना किया ये वहपल था जिसने उनके करियर को बदल दिया लेकिन उनका साहस और संघर्ष की भावना उन्हें एक नई उचाई तक ले गए 2016 के रियो उलम्पिक में विनेश फोगाट से बहुत उम्मीदें थी वह अपने बहतरीन प्रदर्शन के साथ पदक जीतने की प्रबल दावेदार मानी जा रही थी लेकिन 48 किलोग्राम वर्ग के क्वार्टर फाइनल मुकाबले में एक दुरभग्य पूर्ण पल आया जब वह अपने प्रतिद्वन्द्वी के खिलाप एक अजीब मोड पर गिर गई और उनके घुटने में गंभीर चोट लग गई दर्द इतना भयानक था कि उन्हें तुरंत मैच छोड़ना पड़ा और उन्हें मैदान से स्ट्रेचर पर ले जाना पड़ा उस पल ने न केवल उनके ओलंपिक सपनों को तोड़ दिया बलकि उनके करियर पर भी सवाल खड़े कर दिये इस गंभीर चोट के बाद विनेश को लंबी चिकित्सा और पुनरवास की प्रक्रिया से गुजरना पड़ा यह समय उनके लिए शारिरिक और मानसिक दोनों तरह से बेहद कठिन था एक एथलीट के लिए सबसे बड़ी चुनोती होती है उस स्थिती से बाहर निकलना जब वह अपने शरीर के सबसे मजबूत हिस्से को कमजोर पाता है लेकिन विनेश ने हार मानने की बजाए अपने भीतर एक नई उर्जा और साहस को जगाया उन्होंने अपने मानसिक स्वास्थ्य पर भी काम किया और अपने लक्षे को फिर से पाने का संकल्प लिया विनेश ने पुनरवास के दोरान अपनी शारिरिक और मानसिक स्थिती को मजबूत करने के लिए कड़ी महनत की उनके द्रिड संकल्प और अटूट साहस ने उन्हें एक बार फिर से उट खड़े होने और मैदान में वापसी करने के लिए प्रेरित किया उन्होंने अपनी ट्रेनिंग को नए सिरे से शुरू किया, अपने खेल को और निखारा और खुद को पूरी तरह से तैयार किया चोट के बाद वापसी करना किसी भी एतलीट के लिए आसान नहीं होता लेकिन विनेश फोगाट ने साबित कर दिया कि अगर आपके भीतर सच्चा साहस और संगर्श की भावना है तो कोई भी बाधा आपको रोक नहीं सकती 2018 में उन्होंने एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीत कर अपने आलोचकों को करारा जवाब दिया इसके अलावा उन्होंने कॉमनवेल्ट गेम्स में भी स्वर्ण पदक जीता जो उनकी अद्भुत वापसी का प्रमार था प्रेरणा दायक संदेश विनेश फोगाट की सफलता से हमें क्या सीखने को मिलता है एक, सपनों के प्रती अटूट विश्वास विनेश फोगाट ने अपने सपनों को कभी नहीं छोड़ा चाहे रास्ता कितना भी कठिन क्यों नहूं उनकी यात्रा हमें सिखाती है कि जीवन में जब भी कठिनाई आउं आएं अपने सपनों के प्रती विश्वास बनाए रखना ही हमें सफलता की ओर ले जाता है दो, कड़ी मेहनत ही सफलता की कुंजी है विनेश की सफलता रातो रात नहीं आई इसके पीछे सालों की कड़ी मेहनत और अनुशासन था हमें उनसे यह सीखने को मिलता है कि बिना मेहनत के कोई भी सपना पूरा नहीं होता अपने लक्षे के प्रती समर्पित रहना और लगातार मेहनत करना ही हमें सफलता के करीब ले जाता है 2016 में ओलंपिक के दोरान हुई गंभीर चोट ने उन्हें तोड़ा नहीं बलकि और मजबूत बना दिया उनकी यह कहानी हमें सिखाती है कि जीवन में कभी-कभी बड़ी मुश्किले आती है लेकिन यदि हमारे पास द्रिड संकल्प और हिम्मत हो तो हम उन मुश्किलों को पार कर सकते है 4. असफलता से घबराये नहीं उसे सीख में बदले विनेश की चोट ने उन्हें असफलता का सामना कराया लेकिन उन्होंने इसे अपने विकास का एक हिस्सा माना और इस से सीख लेकर खुद को और बहतर बनाया असफलता से घबराना नहीं चाहिए बलकि उसे एक सीख के रूप में अपनाना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए 5. समय का सही उपयोग विनेश ने चोट से उबरने के बाद समय का सही उपयोग किया और अपनी कमजोरियों पर काम किया यह हमें सिखाता है कि कठिन समय में खुद को सुधारने और बहतर बनाने के लिए समय का सही उपयोग करना बेहत महतुपूर्ण है 6. परिवार और समाज का समर्थन विनेश की सफलता में उनके परिवार और कोच का बड़ा योगदान रहा है उनकी कहानी हमें सिखाती है कि किसी भी बड़े लक्षे को हासिल करने के लिए परिवार और समाज का समर्थन बहुत महतुपूर्ण होता है हमें अपने करीबी लोगों के समर्थन और सलाह का सम्मान करना चाहिए 7. कभी हार मत मानो विनेश की पूरी यात्रा इस एक संदेश पर केंदर दो कभी हार मत मानो उनकी कहानी हमें सिखाती है कि जीवन में चाहे कितनी भी कठिनाईयां आएं हार मानना कोई विकल्प नहीं है जो व्यक्ति कभी हार नहीं मानता वही असली विजेता होता है विनेश फोगाट की इस अद्भुत वापसी ने उन्हें सिर्फ भारत में ही नहीं बलकि विश्व भर में एक प्रेरणा स्रोध बना दिया उनकी कहानी यह सिखाती है कि जिन्दगी में चाहे कितनी भी बड़ी मुश्किल क्यों ना आए उसे पार करने का साहस और हिम्मत हमारे भीतर ही होती है हार मानना कभी विकल्प नहीं होता बलकि चुनोतियों का सामना करके उन्हें जीत में बदलना ही सच्ची जीत होती है विनेश फोगाट की इस साहसी वापसी ने न केवल उनके खेल को नएा जीवन दिया जो जीवन में संगर्षों का सामना कर रहा है। उन्होंने हमें सिखाया कि मुश्किलें हमें तोड़ने के लिए नहीं, बलकि हमें और मजबूत बनाने के लिए आती है। उनकी यात्रा यह साबित करती है कि अगर आप में साहस और द्रिट संकल्प है, तो कोई भी चुनोती आपको रोक नहीं सकती। अगर आपको यह वीडियो प्रेरणा दायक लगें, तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। बेल आइकन को दबाएं, ताकि आप हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पासकें।